आपने बहुत बार न्यूज में या फिर अपने आसपास GDP के बारे में सुना होगा, Gross Domestic Product. तो आखिर ये है क्या? देखिए, ग्रॉस मतलब टोटल और डोमेस्टिक मतलब इंडिया की पॉलिटिकल बाउंड्री के अंदर, और प्रोडक्ट में आते हैं गुड्स एंड सर्विसेज जो एक साल के अंदर प्रोड्यूस हुए हैं। देखिए, आप पैसा सिर्फ दो ही तरीके से कमा सकते हैं, या तो आप कुछ प्रोड्यूस करिए, जैसे कि कुछ लोग कार्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, बॉटल्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, टॉयज, मोबाइल वगैरह, या फिर आप कोई सर्विसेज दीजिए, जैसे कि डॉक्टर, वकील, ये लोग सर्विसेज देते हैं, या फिर कोई कंपनी में काम करके सर्विस देता है, या फिर एक नाई है जो बाल काट के सर्विसेज देता है। इन सारे गुड्स एंड सर्विसेज की जो वैल्यू होती है, वैल्यू मतलब आपने सौ रुपए में बाल काटे हैं तो सौ रुपए उसकी वैल्यू हो गई, आपने दस रुपए में कोई बॉटल खरीदी है तो दस रुपए उसकी वैल्यू हो गई। तो एक साल के अंदर ये जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू होती है विद इन अ कंट्री, उसको GDP बोलते हैं। अगर यूएसए की कंपनी इंडिया में आके कुछ मैन्युफैक्चर करेगी या बनाएगी तो वो इंडिया के GDP में काउंट होगा, वो यूएसए के GDP में काउंट नहीं होगा। इसीलिए हम लोग इतना फोकस करते हैं मेक इन इंडिया के अंदर। इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए कोई एक मॉल है, उसमें कोई शॉप कपड़े बेच रही है, कोई शॉप बाल काट रही है, कोई टेरो कार्ड रीडर भविष्य बता रहा है, सर्विसेज दे रहा है, कोई बर्तन बेच रहा है, और हर फ्लोर पे गुड्स एंड सर्विसेज बेचे जा रहे हैं। अगर उस मॉल में हम हर बिकी हुई चीज की कीमत नोट कर लें और एक साल तक करते रहें और लास्ट में उन सारी चीजों को ऐड कर दें तो वो उस मॉल की GDP होगी। ठीक इसी तरीके से देश में एक साल के अंदर कितने गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुए हैं वो उसका GDP होता है। तो पहली चीज तो यह है कि GDP कैलकुलेट करने की जरूरत ही क्यों पड़ रही है, क्यों इतने एफर्ट्स लगाए जा रहे हैं इसको कैलकुलेट करने के लिए। देखिए, अगर GDP हर साल ऊपर जा रहा है इसका मतलब कि प्रोडक्शन कंट्री के अंदर ज्यादा हो रहा है, देश की इकोनॉमी अच्छी है। और अगर GDP हर साल नीचे जा रहा है तो इसका मतलब कि देश के अंदर गुड्स एंड सर्विसेज कम प्रोड्यूस हो रहे हैं। जब कम प्रोडक्शन होता है तो सेलिंग भी कम होती है, और जब कम सेलिंग होगी तो इसका मतलब कि जो बिजनेसेस हैं वो कम पैसा कमाएंगे, और कम पैसा कमाने का मतलब है कि लोगों की परचेजिंग पावर कम हो रही है, इकोनॉमी डाउन हो रही है। GDP से हमें अपने देश की इकोनॉमिक हेल्थ का पता चलता है ना, उसी के बेसिस पे गवर्नमेंट्स अपनी पॉलिसीज बनाती हैं। जब GDP का डेटा आता है तो हमें अपनी शॉर्टकमिंग्स का पता चलता है, और बिना शॉर्टकमिंग्स को पता करे हम उनको सुधार नहीं सकते हैं। पूरे वर्ल्ड में यूएसए की GDP नंबर वन पे है। यूएसए की GDP अराउंड 22.99 ट्रिलियन डॉलर है, और सेकंड पे चाइना है with the economy of 18 trillion dollar, और इंडिया की इकोनॉमी 2.6 ट्रिलियन डॉलर है, और ये चेंज भी होती रहती है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये कैलकुलेट कैसे होता है। अब कोई कंपनी है, उसने एक जगह से बैटरी खरीदी, दूसरी जगह से चिप खरीदी और मोबाइल बना के बेच दिया, तो वो जो बैटरी खरीदी है उसका प्राइस GDP में ऐड होगा कि नहीं, और अगर उसका प्राइस ऐड होगा तो जो फाइनल मोबाइल बेचा जाएगा उस पर्टिकुलर मोबाइल का प्राइस GDP में ऐड होगा कि नहीं, और अगर दोनों का प्राइस GDP में ऐड होगा तो एक बैटरी का प्राइस दो बार काउंट हो रहा है GDP में, तो इससे जो हमारी GDP के थ्रू प्रोडक्शन कैलकुलेट करने का जो प्रोसेस है वो गलत हो जाएगा। एक एग्जांपल से आपको समझाता हूं। मान लीजिए मुझे ऑमलेट खाना है, मैं मार्केट में जाके एग खरीदता हूं, तो उसका जो प्राइस होगा वो GDP में ऐड होगा।
लेकिन वहीं पे अगर एक कोई बेकरी वाला है, वो जाके एग खरीदता है क्योंकि उसको केक बनाना है बेचने के लिए, तो वो जो एग का प्राइस होगा वो ऐड नहीं होगा, बल्कि वो जो फाइनल प्रोडक्ट है, जो फिनिश प्रोडक्ट है केक, उसका प्राइस GDP में ऐड होगा। इसी तरीके से हर प्रोडक्ट के लिए होता है। इन सारी चीजों का हिसाब सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस रखता है कि कौन सी चीज बिजनेस ओनर पे करके ले रहा है और कौन कंज्यूमर खरीद रहा है। इसमें वो प्रोडक्ट काउंट होते हैं जो प्रोड्यूस होके बिके हैं। अब मैं अपने घर पे लकड़ी का कोई प्रोडक्ट बना लूं और अपने घर पे रख लूं तो वो जीडी के प्रोडक्शन में काउंट नहीं होगा। GDP में गुड्स एंड सर्विसेज के साथ साथ इन्वेस्टमेंट भी काउंट होता है और इन्वेस्टमेंट हमेशा से रिस्की और कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस लगता है, क्योंकि इसमें सबसे बड़ा क्वेश्चन ये होता है कि कहां इन्वेस्टमेंट करें कि हमें प्रॉफिट हो, और इसके लिए काफी रिसर्च चाहिए होती है। और ये डिसाइड करना और भी ज्यादा मुश्किल हो जाता है जब कुछ अनएक्सपेक्टेड चीजें आ जाती हैं, जैसे कि कोरोना। कोविड के चलते मार्केट एकदम से चेंज हो गया। इस टाइम में काफी कंपनीज बंद हो गई और इन्वेस्टमेंट और भी ज्यादा रिस्की हो गया। बट ऐसे टाइम पे भी काफी कंपनीज ऐसी थी जो ना सिर्फ सस्टेन कर पाई बल्कि उन्होंने काफी ग्रोथ भी देखी, और बहुत कंपनीज इतनी स्टेबल थी कि उन्हें बहुत ज्यादा इफेक्ट नहीं हुआ इस चेंज से। स्मॉल केस आपको ऐसा ही एक पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट करने का ऑप्शन देता है जिसका नाम है टॉप हंड्रेड स्टॉक्स, जिसमें इंडिया की बिगेस्ट कंपनी आपको एक बास्केट में कैटेगराइज मिलेंगी। स्मॉल केस की रिसर्च के हिसाब से बड़ी कंपनीज के बर्स्ट होने के चांसेस काफी कम होते हैं और ये आपके पोर्टफोलियो की स्टेबिलिटी बढ़ा देने में मदद करती है। स्मॉल केस आपको इन कंपनीज की growth report, past performance, reviews, सारी डिटेल्स देता है जो आपको अपने एनालिसिस में हेल्प करता है। इसी तरीके से स्मॉल केस में अलग बास्केट्स ऑफ स्टॉक्स हैं जिनसे आप अपनी चॉइस के हिसाब से इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो यूज कीजिए इस सिंपल प्लेटफॉर्म का to invest. Link is in the description box. और ये कोई प्रोफेशनल एडवाइस नहीं है, तो आप अपनी समझ से इन्वेस्ट करें। GDP दो ही केस में बढ़ता है। पहला तो यह है कि प्रोडक्शन ज्यादा से ज्यादा हुआ हो गुड्स एंड सर्विसेज का, और दूसरा केस यह भी हो सकता है कि प्रोडक्शन उतना ना हुआ हो लेकिन प्राइसेस बढ़ गए हों। तो जो पहला केस है उसको हम कहते हैं रियल GDP, और जो दूसरा केस है जहां पे प्राइस बढ़ने की वजह से GDP बढ़ा है उसको हम कहते हैं नॉमिनल GDP. इसलिए जब गवर्नमेंट आपके सामने GDP का डेटा रखती है तो आपको ध्यान देना है कि वो रियल GDP है या फिर नॉमिनल GDP है। GDP का जो मेन पर्पस है वो कंट्री के गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन बता सके। इसलिए जो दूसरा केस है जिसमें प्राइस की वजह से GDP बढ़ रहा है, अगर हम उसको कंसीडर करेंगे तो देश की एक्चुअल इकोनॉमी नहीं पता चल पाएगी। इस चीज का सोल्यूशन निकालने के लिए एक बेस ईयर लिया गया, जैसे कि इंडिया में जो GDP निकाला गया है वो 2011-2012 को बेस ईयर लेके निकाला जाता है। जब आप न्यूज में GDP का डेटा देखते होंगे तो दो तरीके से GDP का डेटा लिखा होता है। एक लिखा होता है GDP at constant prices and दूसरा लिखा होता है GDP at current prices. GDP at constant prices जहां लिखा होता है उसका मतलब कि 2011 को बेस ईयर लिया गया है। GDP एट करंट प्राइसेस का मतलब होता है कि उसमें जो बेस ईयर है वो करंट ईयर लिया गया है। फैक्ट्री के अंदर जब कोई प्रोडक्ट बनता है तो उस टाइम पे उसमें टैक्स इंक्लूड नहीं होता।
उस समय जो उसका प्राइस होता है उसको फैक्टर प्राइस बोलते हैं, और जब उसमें टैक्स ऐड हो जाता है तो उसको मार्केट प्राइस कहते हैं। 2015 से पहले GDP फैक्टर प्राइस से कैलकुलेट होता था और उसके बाद से मार्केट प्राइस से कैलकुलेट हो रहा है। एक घर है जिसमें चार लोग हैं और उस घर की आमदनी सौ रुपए है, और दूसरा घर है जिसकी आमदनी एक सौ बीस रुपए है, लेकिन घर में बीस लोग हैं। तो भले ही दूसरे घर की ज्यादा आमदनी हो, लेकिन पहला घर ज्यादा अच्छे से चल पाएगा। यूके और इंडिया का GDP ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक पॉपुलेशन की वजह से यूके को ज्यादा अच्छा मानता है। यूके और इंडिया का GDP तो सेम है, लेकिन GDP पर कैपिटा में बहुत ज्यादा फर्क है। यूके का पर कैपिटा चालीस हजार तक जाता है और इंडिया का पर कैपिटा 1900 के अराउंड रहता है। GDP कैलकुलेट करने के लिए कई सारे फॉर्मूले हैं, GDP by expenditure, by income, by production, लेकिन इन सब चीजों में आपको घुसने की जरूरत नहीं है, वो फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स का काम है। लेकिन गवर्नमेंट जब आपके सामने GDP का डेटा रखती है तो कुछ चीजों का ध्यान आपको रखना है, जैसे कि nominal GDP, real GDP, GDP at constant price है या फिर GDP एट करंट प्राइस है। GDP दो तरीके से कैलकुलेट होता है, एक एनुअली और एक क्वार्टरली। एक साल में चार क्वार्टर होते हैं और जो पहला क्वार्टर होगा वो पिछले साल के पहले क्वार्टर से कंपेयर होगा, ताकि हम बरसात के प्रोडक्शन को लास्ट ईयर के बरसात के प्रोडक्शन से कंपेयर कर सकें। अब 2020 में कोरोना की वजह से थर्ड क्वार्टर का GDP रेट बहुत नीचे चला गया था, 0.4% तक। अब नेक्स्ट ईयर थर्ड क्वार्टर को सेम मंथ से कंपेयर करा जाएगा तो थोड़े से भी प्रोडक्शन से GDP रेट ऊपर पहुंच जाएगा, क्योंकि कोरोना टाइम में बहुत नीचे था। तो जरूरी नहीं है कि हर बार प्रोडक्शन की वजह से ही GDP ग्रोथ रेट ऊपर जाए। GDP रेट एक बहुत ही सिंपल तरीके से कैलकुलेट होता है। अगर पिछले साल थर्ड क्वार्टर में GDP 100 था और फिर इस साल थर्ड क्वार्टर में GDP 105 है तो GDP रेट होगा 5%। देखिए GDP की लिमिटेशंस भी हैं, इसमें इनफॉर्मल सेक्टर के डेटा को जोड़ना बहुत ही मुश्किल है और इंडिया में मैक्सिमम सेक्टर अनऑर्गेनाइज्ड है। दूसरी दिक्कत इसमें यह रहती है शेल कंपनीज जो एक्चुअल में गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस नहीं करती हैं, सिर्फ मनी लॉन्ड्रिंग और टैक्स बचाने के लिए ही खुलती हैं, जिन्हें शेल कंपनी कहते हैं, GDP में काउंट हो जाती हैं। और क्योंकि गवर्नमेंट का फायदा होता है इसे ऐड करने में, तो वो इसको ऐड कर लेती हैं, इस पर कार्रवाई नहीं करती हैं। 2019 में एमसीए की रिपोर्ट आई तो पता चला कि 36% कंपनीज शेल कंपनीज हैं, मतलब कि ये बस टैक्स दिखा रही हैं, मनी लॉन्ड्रिंग कर रही हैं और एक्चुअल में कोई सर्विसेज या फिर गुड्स प्रोड्यूस नहीं कर रही हैं, लेकिन इनका डेटा फिर भी GDP में काउंट हुआ। तो इस तरीके की ट्रिक्स हर गवर्नमेंट करती है अपने GDP के डेटा को ऊपर करने के लिए। अगर GDP बढ़ेगा तो अनएम्प्लॉयमेंट कम होगा, और क्योंकि गवर्नमेंट GDP डेटा को सही से नहीं रखती है, और यही रीजन है कि इंडिया पहली ऐसी कंट्री है जहां पे GDP का रेट भी बढ़ रहा है और अनएम्प्लॉयमेंट रेट भी बढ़ रहा है।